हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे computer se print out kaise nikala Jata Hai. तो सबसे पहले आपको कोई भी चीज़ टाइप कर लेना है या फिर जो पहले से टाइप हो उसको हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पे thank you लिखा। इसको हम थोड़ा से बड़ा कर लेंगे ताकि आपको अच्छे से दिखे। उसके बाद तो यहाँ पे आपको सिंपली आपको कंट्रोल पी कर सकते हो या फिर आप ऑफिस बटन पे जाके यहाँ पे print दे सकते हो। तो कंट्रोल पी करोगे तो आपको ऐसे खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना printer सेलेक्ट कर लेना है और आपके computer में printer का ड्राइवर पड़ा होना चाहिए, printer का सॉफ्टवेयर। और यहाँ पे प्रॉपर्टी पे जैसे क्लिक करोगे तो ये ऑप्शन खुल के आ जाएगा। प्रॉपर्टी पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। प्रॉपर्टी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पेपर का साइज़ मांगेगा, तो मतलब कि ए फोर साइज़ करना है कि जो पेपर आप लगाए हो printer में वही यहाँ पे सेलेक्ट करना है। ए फोर साइज़ मैंने सेलेक्ट कर दिया और यहाँ पे प्लेन पेपर है और यहाँ पे क्वालिटी स्टैंडर्ड लगी हुई है। और यहाँ पे आपको कलर print out करना है या फिर ब्लैक एंड वाइट यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। कलर पे अगर करना है तो कलर पे, नहीं तो आप ग्रे स्केल पे कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने कलर से हटा के इस पे कर दूँगा। उसके बाद आप नीचे जाके यहाँ पे जितनी कॉपी आपको print करना है वो आप सेलेक्ट कर लोगे नीचे। यहाँ पे मैं ब्लैक एंड वाइट पे सेलेक्ट कर दिया हूँ कलर से हटा के। और यहाँ पे जितनी कॉपी आपको देना है वहाँ से आप दे सकते हो, पाँच दस बीस पेज तीस जितना आपको करना है यहाँ पे कॉपी लिख दोगे तो वो आपको उतना नंबर पेज print करेगा। बस यहाँ पे सिंपली यहाँ पे नंबर आप कॉपी यहाँ पे भी लिखा है। यहाँ पे अगर मैं एक कॉपी निकालना है तो मुझे एक कॉपी पे करना है। और उसके बाद आप बस यहाँ पे बस सिंपली ओके कर देंगे, बस आपका पेपर print out printer से निकलने लगेगा। आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पे मैंने ब्लैक एंड वाइट निकाला है तो अभी यहाँ पे ये thank you निकल के आ गया है। तो इसी तरीके से आप print out निकाल सकते हो, बहुत आसान तरीका। अब मैं आपको बताऊंगा कि कलर print out कैसे निकालते हैं। तो आपको फिर से इसको मैं कलर कर देता हूँ, यहाँ पे thank you colour कर दिया। और यहाँ पे अब मैं कंट्रोल पी दबा के आप जा सकते हो या फिर print ऑप्शन से यहाँ से जा सकते हो। तो यहाँ पे सिंपली प्रॉपर्टी पे फिर से जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो पेपर आपको लगा हो printer वो सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप कलर अगर हाई करोगे तो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का निकलेगा। और यहाँ पे आप अगर प्लेन पेपर लगाओ तो प्लेन पेपर, अगर फोटो पेपर लगाए तो वहाँ पे ग्लोजी पेपर सेलेक्ट किया जाता है। उसके बाद बस ओके करोगे, यहाँ पे भी ओके करोगे, ये भी आपका print out निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो बहुत आसान तरीका है, आप देख सकते हो printer se print out यहाँ पे कलर निकलेगा इस बार। वहाँ पे आप कलर पे सेलेक्ट करके अगर print दोगे तो यहाँ पे कलर देखो, पहली बार आपका ब्लैक निकला, दूसरी बार ये कलर। video अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank.